नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
राजस्थान में 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती कार्यक्रम के दौरान दिन में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा कि राज्य में वे योजनाएँ बंद नहीं होगी जिन्हें पिछली कांग्रेस सरकार ने शुरू किया था, बल्कि उन्हें और असरदार बनाया जाएगा। लेकिन शाम होते होते गहलोत सरकार में शुरू हुई राजीव गांधी युवा मित्र इंटर्नशिप योजना को 31 दिसंबर तक बंद करने के आदेश जारी कर दिए। इससे राज्य के 2000 युवाओं पर असर पड़ेगा। राजीव गांधी युवा मित्र इंटर्नशिप योजना में युवाओं को सरकार के अलग-अलग विभागों में छह महीने से दो साल तक की इंटर्नशिप करवाई जाती थी। इंटर्नशिप में युवाओं को दस हजार रुपये महीने दिए जाते थे। यह योजना 2021 और 22 में शुरू की गई थी। पूर्व सीएम अशोक गहलोत ने भाजपा सरकार के फैसले पर पलटवार किया। गहलोत ने बयान जारी कर कहा, राजीव गांधी युवा मित्र इंटर्नशिप कार्यक्रम में सरकार की योजनाओं को घर-घर तक पहुंचाने के लिए कार्य कर रहे युवाओं की सेवाएँ समाप्त करना उचित नहीं है। ये युवा सरकार की योजनाओं के बारे में जागरूक हैं और सरकार की काफी मदद कर रहे हैं। नई सरकार को इस योजना के नाम से परेशानी थी। वो राजीव गांधी सेवा केंद्रों की तरह नाम बदलकर अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर कर सकती थी। कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह ने एक्स पर एक पोस्ट किया, राजस्थान की भाजपा सरकार ने नए साल से पहले हजारों राजीव गांधी युवा मित्रों का इंटर्नशिप कार्यक्रम समाप्त कर उन्हें बेरोजगारी का गिफ्ट दिया है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।